यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज बहुत सारे रिक्वेस्ट हैं, बहुत सारे लोगों ने मेल किया है और बहुत सारे अपने जो लेक्चर्स हैं उनके नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा है कि सुशांत सिंह राजपूत के केस को, के जुरिडिक्शन के बारे में जो सीबीआई को दिया है बिहार सरकार ने, उसकी जुरिडिक्शन के बारे में चर्चा करनी चाहिए। लीगल एंगल होने के नाते और लीगल व्यू होने के नाते अपने को करनी भी चाहिए। दूसरा, इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए क्या समीर शर्मा, जिनकी डेथ कल हुई है और सुसाइड बताया गया है और उनकी मलाड में, उनके बैंगलों में, उनके घर में वो हैंगिंग पाए गए हैं बिना किसी सुसाइड नोट के और कुछ और, उनके विषय में भी क्या इसका लिंक है? तीसरा एक और एंगल उसमें सान्याल का है कि क्या दिशा सान्याल या सायाल जो भी नाम है उस मामले का कोई लिंक है इनसे, या क्या यह सीरीज <coughs> है सुसाइड सीरीज? हालांकि ये फिल्म स्टार हैं, फिल्म दुनिया के लोग इस तरह की सीरीज़ों पर बहुत काम करते हैं, लेकिन अभी क्या है वो खुद चूंकि वहीं पर सीरीज़ चल रही है इसलिए अभी लीगल अपने लोगों को काम करना पड़ेगा। सुशांत सिंह राजपूत का अब ऐसा लगता है, जिस प्रकार से बिहार पुलिस ने प्रिमा फेसाई ये पाया है और उसने रिकमेंड किया है केंद्र सरकार को कि इस पर सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन की जाए, उससे ये लगता है कि मामला बड़ा गंभीर है और ये संभव है कि ये जो मैटर है ये मैटर कहीं ना कहीं मर्डर केस बनता जा रहा है। हम सब जानते हैं कि मर्डर केस मोस्टली लोग सुसाइड केस बनने की कोशिश करते हैं जहाँ पर मर्डर रहता है, और उस पर एक मैजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन भी होता है जिसको इनक्वेस्ट कहते हैं। इनक्वेस्ट से तात्पर्य सीआरपीसी में ये है कि ऐसा मामला जिसमें भी कोई क्रिमिनल एंगल नहीं मिलता है तो फिर उसको एक मैजिस्ट्रेट लेवल का या एक उच्च अधिकारी उस पर इन्वेस्टिगेशन करता है और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद वो अपनी रिपोर्ट लगाता है। जब उसकी रिपोर्ट में ये लग जाता है कि नहीं इस मामले में वाकई में कोई क्रिमिनल एंगल हो सकता है तो इन्वेस्टिगेशन एफआईआर कन्वर्ट होती है, इन्वेस्टिगेशन होना शुरू होता है। बहुत लंबे समय से सुशांत सिंह सुशांत सिंह राजपूत की सुसाइड को बड़ा नेपोटिज्म के साथ जोड़ा जा रहा था कि ये नेपोटिज्म है और नेपोटिज्म की वजह से ऐसा हुआ है और सुसाइड उसने कर लिया है। हमने पीछे भी डिस्कशन किया था कि नेपोटिज्म ऐसी कोई बहुत विशेष चीज़ नहीं होती, लोग अपना फेवर करते हैं, अपने लोगों का फेवर करते हैं, फेवर करते समय ये डिस्कशन भी होते हैं, फेवर करते समय लोग अपने बच्चों को जो फैमिली बिजनेस है उसमें फेवर करते ही हैं।
हर एक व्यक्ति को उस क्लॉग में, उस स्ट्रगल में स्ट्रगल करके एंट्री मारनी पड़ती है और सफलता प्राप्त करनी पड़ती है, वो चाहे धीरूभाई अंबानी क्यों ना हो। दूसरा एंगल मैंने उस पिछला जो लेक्चर था उसमें ये भी डिस्कशन किया था कि कानूनी प्रावधान कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कुछ ऐसी व्यवस्था है जिसके तहत इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट किए जा सकते हैं और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से आ, लोगों को आत्महत्या करने की तरह मजबूर करते हैं और उनसे दुरुपयोग ये स्टार्स करते हैं जो जिन पर ये बॉन्ड साइन किए जाते हैं। खैर, ये मामला उनमें से कोई भी मामला नहीं निकला। ये मामला जब निकला तो बिहार में जब सुशांत सिंह राजपूत के फादर ने एफआईआर दर्ज की और बिहार पुलिस ने उस पर इन्वेस्टिगेशन करना शुरू किया। बिहार पुलिस जब मुंबई पहुंची तो मुंबई पुलिस ने उनका सहयोग न करने का जो एक तरीका ढूंढा और जुरिडिक्शनल गेम खेलना शुरू किया और रिया चक्रवर्ती ने भी कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन लगाई कि बिहार पुलिस कैसे ऐसा कर सकती है या बिहार में इन्वेस्टिगेशन कैसे हो सकता है या CBi investigation कैसे आ, हो सकता है। ये सारी चीज़ें ये संशय पैदा करती हैं कि मामला बहुत गंभीर है और इस मामले में वाकई में कुछ ना कुछ ऐसा है जिसकी वजह से इस मैटर की इन्वेस्टिगेशन होनी ही चाहिए। बिहार पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में जब आ, दूसरा एंगल आया और दिशा सानियाल या सियाल जो भी वर्ड है, उस मामले का जो सुसाइड था उस सुसाइड को जब थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता लगा कि ये मर्डर भी हो सकता है और उस रिया सियाल के वो सॉरी दिशा सियाल के जो सुसाइड है, जो मर्डर है, उस मर्डर को कहीं ना कहीं जस्टिफाई करने के लिए क्या ये सुसाइड के नए गेम चल रहे हैं कि वो एक व्यक्ति को या कुछ लोग हैं उनको बचाने के लिए, ये फिल्मी मिस्ट्री टाइप की, उनको बचाने के लिए ये सीरियल सुसाइड चल रहे हैं। इसी सीरियल सुसाइड में सुशांत सिंह राजपूत का फेक सुसाइड और इसी में अभी जो समीर शर्मा का सुसाइड आया है, क्या इनका कोई लिंक है? चूंकि कई स्टेटों का मामला है, वो मुंबई पुलिस का भी मामला बनता है, वो दिल्ली में उनकी बहन रहती हैं, वहाँ पर भी इन्वेस्टिगेशन करना है, बिहार के वो रहने वाले थे, बिहार से उनका सीधा कनेक्शन है, वहाँ से भी उनका इन्वेस्टिगेशन बनता है। तो ये जाहिर सी बात है कि कोई ऐसी सेंट्रल एजेंसी उस पर इन्वेस्टिगेशन करे जो कि इन सभी स्टेटों को साथ एक तरीके से मैनेज कर सके और एक स्टेट से दूसरे स्टेट की पुलिस कहीं सहयोग लेने का ये चक्कर ना फंसे, सीधा सीधा इन्वेस्टिगेशन की पावर हो। कानून का, क्रिमिनल प्रोसीजर का एक सिंपल फॉर्मूला है कि एक से ज्यादा इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां अगर इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है।
सपोज किसी भी मैटर में एक स्टेट की पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है तो दूसरे पुलिस, दूसरे स्टेट की पुलिस भी उस पर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है, और दूसरे स्टेट की पुलिस अगर इन्वेस्टिगेशन कर रही है तो उनके इन्वेस्टिगेशन की जो रिपोर्टें आएंगी उन रिपोर्टों में कोई विशेष फर्क नहीं है। बस इतनी सी बात है कि कोर्ट जिस समय ट्रायल चलाएगा, कोर्ट जिस समय ट्रायल चलाएगा, एक से ज्यादा एजेंसियों ने अगर उस पर इन्वेस्टिगेशन किया है तो कोर्ट ट्रायल चलाते समय उन सभी को लाकर मर्ज करेगा। ट्रायल एक से ज्यादा नहीं चल सकते, एक क्राइम में एक से ज्यादा ट्रायल नहीं चल सकते, लेकिन कानूनन एक क्राइम में एक से ज्यादा इन्वेस्टिगेशन हो सकते हैं। और चूंकि बिहार के वो रहने वाले थे, उनके पिता सीधे अफेक्टेड व्यक्ति हैं, वो स्वयं में विक्टिम हैं कि उनका बेटा गया है, इसलिए उनकी एफआईआर भी यहाँ पर वैलिड है, उनके बिहार पुलिस के द्वारा इन्वेस्टिगेशन भी वैलिड है। और बिहार पुलिस के द्वारा जब CBi investigation लिखी गई या बिहार सरकार के द्वारा CBi investigation लिखी गई तो सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन बनती है, इसमें जुरिडिक्शन बनता है। और मैं जैसे कह रहा हूं कि इन्वेस्टिगेशन एक से ज्यादा हो सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है, उसमें कोई मैजिस्ट्रेट की अध्यक्षता में कमीशन भी अपॉइंट कर दिया जाता है, कभी-कभी एक से ज्यादा कमीशन अपॉइंट कर दिए जाते हैं। हमको याद होगा कि गोधरा मामले में नानावती कमीशन की रिपोर्ट थी और उसके बाद फिर लालू प्रसाद, उस समय चुनाव का माहौल था, यूपीए गवर्नमेंट चुनाव लड़ रही थी, 2014 की बात है। लालू प्रसाद यादव ने उधर से एक नई इन्वेस्टिगेशन, चूंकि वो उस, उस गवर्नमेंट में, पिछली गवर्नमेंट, उससे पहले वाली गवर्नमेंट में रेल मंत्री थे, तो रेल मंत्री होने के नाते रेलवे का मैटर बनता है, इसलिए रेलवे की तरफ से भी एक इन्वेस्टिगेटिंग टीम बिठा दी थी, कमीशन की बैठा दिया था और कमीशन ने उनके अनुसार ही रिपोर्ट दे दी थी। वो रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन कोई भी करे, चाहे लोकायुक्त इन्वेस्टिगेशन करे, लोकपाल इन्वेस्टिगेशन करे, CBi investigation करे, सीआईडी इन्वेस्टिगेशन करे, क्राइम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन करे, या अलग से कोई कमीशन अपॉइंट कर दिया जाए, या कोई भी एजेंसी इन्वेस्टिगेशन करे, या कोई प्राइवेट इंडिविजुअल किसी के पास एविडेंसेस होते हैं और वो एविडेंसेस वो कोर्ट में लगाता है, इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट किसी भी माध्यम से हुई हो, कोर्ट में जिस समय वो सबमिट होगी उस कोर्ट में कोई इंडिविजुअल भी जिसके पास एविडेंसेस हैं वो एविडेंसेस वहां सबमिट कर सकता है। सपोज परिवार के पास जो विक्टिम है, विक्टिम के पास कुछ एविडेंसेस हैं, जिन एविडेंसेस के आधार पर आगे मामला कैरी ऑन हो सकता है, तो मैजिस्ट्रेट क्या करता है, जो कॉग्निजेंस लेने वाला कोर्ट है जिसमें मुकदमा चलने वाला है, कॉग्निजेंस टेकिंग मैजिस्ट्रेट उन एविडेंसेस को इनवाइट करता है, उन एविडेंसेस को अप्रिशिएट भी करता है, वो पुट अप इन रिकॉर्ड रखता है, और पुलिस की investigation final report, final investigation नहीं होती।
तो स्यू मोटो भी जब अगर इन्वेस्टिगेशन कोई कर रहा हो और सपोज किसी एक स्टेट की या एक पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की अपनी रिपोर्ट लगा दी और उसने एफआईआर लगा दी, एफआईआर मतलब केस को रफा दफा कर दिया और उसने कहा कोई क्राइम नहीं बनता, लेकिन वो जो रिपोर्ट लगी हुई है कोर्ट के पास, उस रिपोर्ट को कोर्ट फॉलो अप करता है, फॉलो अप करने पर उसको कुछ रिकॉर्ड्स में मिलता है, तो कोर्ट को कॉग्निजेंस लेने का राइट है। कोर्ट उस पर कॉग्निजेंस लेकर सम्मन इशू करके उस मैटर को सुनवाई शुरू कर देता है, भले ही पुलिस ने, भले ही इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने उस पर एफआईआर लगा दी हो सरकार के दबाव में या पॉलिटिकल पार्टीज के दबाव में या किसी आ, फेवर में पैसे लेकर, तो वो रिपोर्ट बहुत बहुत वैल्यू नहीं रखती। वो रिपोर्ट सिर्फ इतना है कि प्राइमा फेसाई आपने कुछ इन्वेस्टिगेशन किया, इन्वेस्टिगेशन करके आपने वो कोर्ट में लगा दिया, कोर्ट अब संज्ञान लेगी, कोर्ट को लगता है तो वो संज्ञान लेगी। इवन बहुत सारे मामलों में एफआईआर भी नहीं लिखी जाती और एफआईआर के नहीं लिखती है पुलिस, पुलिस कुछ उसमें कार्रवाई नहीं करती, तो ऐसे मामलों में भी कोर्ट को अगर संज्ञान आता है तो कोर्ट उस पर स्यू मोटो भी कॉग्निजेंस ले लेता है। क्योंकि कॉग्निजेंस लेने के तीन प्रकार हैं। एक तो यह है कि एक कंप्लेंट फाइल की गई कोर्ट में पार्टी के द्वारा, उस कंप्लेंट में कोर्ट को कुछ लगता है प्राइमा फेसाई और कुछ प्राइमा फेसाई उसने स्टेटमेंट लिए, एविडेंसेस लिए, उन एविडेंसेस के आधार पर उसको लगता है कि नहीं मामला बनता है, तो फिर कॉग्निजेंस ले लेता है। दूसरा उसका राइट बनता है कि पुलिस रिपोर्ट जब आई तो पुलिस रिपोर्ट में जो रिपोर्ट रिकॉर्ड्स आए उस रिकॉर्ड में उसको कुछ मिल गया, कॉग्निजेंस ले, भले ही वो पुलिस ने लगाई हो कि इसमें आ, मामला रफा दफा हो चुका है, इसमें कोई मामला नहीं बनता, फिर भी ऑन रिकॉर्ड में मैटर आ गया है तो कोर्ट उस पर कॉग्निजेंस ले लेता है। और तीसरा है कि ना ही कोई कंप्लेंट आई और ना ही किसी ने उस पर इन्वेस्टिगेशन किया, लेकिन कोर्ट के पास किसी ने एविडेंस बंद लिफाफे में कोर्ट को भेज दिए या कोर्ट को किसी प्रकार से भी एविडेंसेस मिल गए और कोर्ट को लगा नहीं कि मैटर बनता है, तो ऐसे मामलों में कोर्ट को स्यू मोटो भी कॉग्निजेंस लेने का, कॉग्निजेंस लेने का मतलब है संज्ञान में लेने का अधिकार है, और संज्ञान में लेने के बाद वो जो भी उसमें पार्टी उसको लगती है संभावित, उनको वो नोटिस इशू करता है, नोटिस इशू कर करके उनको बुलाता है, कोर्ट में स्टेटमेंट दिलवाता है। इन मामलों में, इस मामले में भी अगर मुंबई पुलिस इन्वेस्टिगेशन जारी रखती है और बिहार की सिफारिश पर CBi investigation केंद्र सरकार ने स्वीकार कर ली है, तो भी CBi investigation करेगी और मुंबई पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन अलग कर सकती है। मुंबई पुलिस की इन्वेस्टिगेशन हो सकता है वो एफआईआर लगा दें, लेकिन सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन में अगर कुछ पाया जाता है और वो कोर्ट में उसको सबमिट करते हैं, तो ऐसे सबमिशन के बाद कोर्ट को राइट है कि वो उस पर संज्ञान ले ले, वो उस पर कॉग्निजेंस ले ले और मैटर को आगे बढ़ाए।
इसलिए इस मामले में पूर्ण रूप से कोर्ट को अधिकार है और ये इन्वेस्टिगेशन के मामले में जुरिडिक्शन का बहुत बड़ा इशू नहीं पड़ता है। कॉग्निजेंस लेने पर जुरिडिक्शन का इशू पड़ता है, इन्वेस्टिगेशन पर नहीं। इसलिए एक एजेंसी, ये दो एजेंसियां काम कर रही हैं, मुंबई पुलिस और सीबीआई, इसके अलावा दो चार और एजेंसियां भी काम करें तो कोई बुराई उसमें नहीं है। कुल मिलाकर कोर्ट को चाहिए कि उसको एविडेंसेस मिलने चाहिए, उसके पास एविडेंस होने चाहिए। वो एविडेंस किसी भी माध्यम से आए, कोई एजेंसी लाए, कैसे भी आए, वो एविडेंस चुरा के लाए जाएं, वो एविडेंस छुपा के लाए जाएं, वो एविडेंस सरकार दे, वो एविडेंस चिट्ठी से आ जाए, वो एविडेंस कोई पोस्ट कर दे, वो एविडेंस अखबार में छप जाए, किसी भी तरह से अगर उन कोर्ट को एविडेंसेस मिल जाते हैं तो ऐसे एविडेंसेस कोर्ट के लिए एप्रिसिएशन का काम करते हैं और एविडेंस देने वाला व्यक्ति कोर्ट मित्र कहलाता है, is a friend of the court. इसीलिए कोई भी विटनेस रहता है वो फ्रेंड ऑफ द कोर्ट होता है और फ्रेंड ऑफ द कोर्ट होने के नाते कोर्ट उसको विशेष रूप से आग्रह करता है, कोर्ट उसको विशेष संज्ञा देता है। कभी-कभी वो थोड़ा गलत भी बोल जाता है तो भी कोर्ट उसको माफ करता है। क्यों? क्योंकि कोर्ट को डिसीजन देने के लिए हर हालत में एविडेंसेस की आवश्यकता होती है। हाँ, ज्यादा ही जानबूझकर कोई कोर्ट को गुमराह कर रहा है तो फिर कोर्ट को यह भी राइट है कि उसके खिलाफ वो, वो उसके खिलाफ भी कॉग्निजेंस ले लेते हैं कोर्ट को गुमराह करने के जुर्म में, और उसको भी अंदर करते हैं, उसके खिलाफ मुकदमा चलाते हैं। तो इस मामले में आफ्टर ऑल सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन वैलिड है, इसमें कोई जुरिडिक्शनल इशू नहीं है। इसीलिए जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ये मैटर गया तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इन्वेस्टिगेशन रोकने से, अ, एफ, अ, अ, पटना पुलिस का इन्वेस्टिगेशन रोकने से मना कर दिया। और मुझे लगता है फिर से जो पिटीशनें जा रही हैं कि सीबीआई का इन्वेस्टिगेशन रोक दिया जाए, तो उसमें भी कोर्ट डिसमिस ही करने वाला है, उसमें कोई नतीजा निकलने वाला नहीं है। Thank you very much.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।